नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सिवा में एक बेहधी महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ आईए आज हम सभी जानते हैं कटहल के फायदे और नुकसान के संबंद में पेन पर होने वाले फलों में कटहल का फल दुनिया में सबसे बड़ा होता है और इसकी चमकीली पीली खादे समगरी बहुत मिठी और रसदार होती है इसमें पाय जाने वाले बीज बड़े पैमाने पर स्टार्च और प्रोटीन से बने होते हैं यह फल एशियाई देशों में लोक प्रिय है और ज्यादातर गर्मियों के दोरान होता है फल के बाहरी सता पर छोटे छोटे कांटे होते हैं जब कटहल कच्चा होता है तब उसे सबजी के रूप में खाया जाता है कटहल के पकने पर उसके अंदर के कोवा को निकाल कर फल के रूप में खाया जाता है इसमें विटामिन A, C और B6, कैल्सियम, पोटेशियम, लोहा, फोलिक एसीड, थाइमीन, रिवोफलोविन, नियासिन और मैगनीशियम जैसे कई महतोपून पोशक्तत्व शामिल हैं। आहार फाइबर में भी सम्रिध्ध है और इसमें कैल्विन, एकस्थिन, न्यूतिन और क्रिप्टोकसैथिन जैसे फ्लेवोनाइड पिगमेंट्स की एक महतोपून मात्रा है। आईए हम सभी जानते हैं कटहल से हुने वाले फायदों के बारे में। कटहल के फायदे सबसे पहले आपकी रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने के लिए। प्रतिरक्षा प्रणाली वायरल और बैक्टीरियल संक्रमनों के खिलाब एक मजबूत प्रतिरोधक बनता है। यह समान्य बिमारियों को रोकने में मदद करता है। जैसे की खांसी, सर्दी और फ्लू। केवल 100 ग्राम जैक फ्रूट से 13.8 मिली ग्राम या 17% विटामिन C की आपकी दैनिक आवशकता पूरी हो जाती है। इसके अलावा कठल के लाव हैं तवचा को स्वस्थ रखने के लिए। जिहां, यादि आप कम उम्र में उम्र बढ़ने के संकेत देख रहे हैं, तो समय से पहले बुढ़ापे को रोकने के लिए जैक फ्रूट का सेवन शुरू कर दें। इसके एंटियोक्सिडेंट गून उच आक्सी करण, तनाव और प्रदूशन के कारण मुक्त करणों की शती को रोकते हैं। बदले में यह उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा कर देते हैं, जिससे जूरियां, फाइन लाइन्स और सूखेपन की उपस्थिती कम हो जाती ह जैक फ्रूट में मौझूद विटामिन सी कोलेजन के उत्पादन में सहायक होते हैं। इसके अलावा यह उच्छ मात्रा में पानी की वजह से त्वचा की नमी के साथ साथ त्वचा को अच्छी तरह से हाइडरेटेड रखने में मदद करता है। जैक फ्रूट के फायदे आपके शरीर में लोहे की कमी को पूर्ती करने में भी होता है। लोहे की कमी के कारण एनीमिया को रोकने के लिए कट हल काफी फायदे मंद है। यह लोहे की अच्छी मात्रा प्रदान करता है और लाल रख्त को शिकाओं के उत्पादन को बढ़ाता है। इसकी उच्छ वत्ता में सुधार करने में मदद करते हैं। पोशन प्रदान करने के अतिरिक्त यह रक्त की आपूर्ती को पूरे शरीर में अक्सीजन के द्वारा पूरी करने में मदद करता है। जिससे एनीमिया के लक्षनों को कम करने में मदद मिलती है। जैसे सुस्ती, निरंतर ठका और पीला रंग इसके अलावा कटहल के गून आपके शरीर में उर्जा को बढ़ाते हैं जिहां उर्जा के स्तर को बढ़ाते हैं कटहल एक उर्जा पैदा करने वाला फल है इसमें फर्टोज और सुक्रोज जैसे सरल शरकरा शामिल हैं जो रक्त में शरकरा के स्तर को परदान आवने करने के लिएिवंड़गन वी इन फड़爵त को में भद दरद आधा है जो आपके शरीर को उर्जा प्रता करने के लिए टेजी से कैलोरी को बर्न Might करने से मदद करता है आपके जलसा. 1Wasritt बचाता है। कटहल का उपयोग आपको ब्लड प्रेशर से भी दूर रखता है जिहां नियंत्रित करता है ये आपके ब्लड प्रेशर को हाई ब्लड प्रेशर को कम करके आपके हरिदय स्वास्थे में सुधार करने के लिए काफी अच्छा होता है कटहल इसकी विटामिन C सामगरी मुक्त के हानिकारक प्रभाओं से लड़ने में मदद करती है और हिरदय रोग के जोखिम को कम करती है इसके अलावा इसकी पोटैशियम सामगरी शरीर में सोडियम अस्तर को नियंत्रित करके रक्त चाप को विनियमित करती है उच्छ सोडियम रक्त चाप में व्रिद्धी पैदा क कर सकता है पोटेशियम भी हरदय की मांस पेशियों को मजबूत और नियंतरित करने में मदद करता है इस फल में विटामिन B6 भी होता है जो खून में होमो सिस्टीन एक प्रकार का अमीनो एसिद जिसकी अधिकता से हरदय रोग की संभावना बढ़ सकती है इसके अस्तर को कम क करने में मदद करता है जो दिल के दोरे और श्ट्रोक के जोखिम को कम करने में भी मदद करता है कटहल खाने के फायदों में से एक बेहद ही महत्वपून फायदा है कि ये द्रिश्टी में सुधार लाता है जिहां कटहल में मौजूद विटामिन A आखों के लिए एक विटामिन A भी शलेश्मा जिल्ली को मजबूत करने में मदद करता है जो कार्णिया पर एक परत बनाता है इस प्रकार यह बैक्टीरिया और वाइरल संक्रमनों से आखों की रक्षा करते हैं कटहल में विटामिन C स्वस्त कोशिका को बढ़ावा देता है और रेटिना कोशिक वाओं के उचित कारे को बनाए रखने में मदद करता है इसमें लिटीन और जैक्सेथीन भी शामिल है जो आखों के लिए अच्छे होते हैं इसके अलावा कटहल का एक बहुत ही महतोपुन प्रयोग है कि हड्यों को मजबूत बनाता है कटहल मैगनीशियम में सम्रिद्ध ह एक पोशक तत्व जो केल्सियम के अवसोशन में मदद करता है मैगनीशियम और केल्सियम हड्यों को मजबूत करने के लिए एक साथ काम करते हैं और अस्थी संबंधी विकारों जैसे कि आश्टियोपोरसिस को रोकते हैं इसके हलावा पोटेशियम के नुकसान को रोकता है और हड्यों में केल्सियम घनत्व में सुधार करता है ये कटहल बेनिफिट्स में से एक महतोपून है कि ये थाईराइड से निपटने में आपकी मदद करता है कटहल में मजूद तामबा थाईराइड के चाया पचय में मुख्य रूप से भूमिका निभाता है मुख्य liitamin स्वस्त पयराइट कार्यों के लिए महत्वपून है और विकार के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं इसके अलावा इसमें जस्ता magnesium और potassium शामिल है जो पयाँक पर कारेओं को सुधारने में मदद कर सकते हैं याचचाया-पचै को उत्ते प्रेजित करता है और उर्जा को बढ़ावा देता है कटहल के मुख्य और शद्य गुणों में से एक गुण है कि एक कैंसर के जोखिम को कम करता है जैक फ्रूट कैंसर से लड़ने वाले फिटेनियू मेंट्स और ऑक्सिडेंट्स में सम्रिध है यह कुछ कैंसर जैसे कि उक्सान पहुंचा सकता है और कैंसर का कारण बन सकते हैं इसमें विटामिन के मैगनीज और आहार फाइबर भी शामिल हैं जो कैंसर के जोखिम को कम करने में मदद करते हैं इसके हलावा जैक फ्रूट में फिटेनियू मेंट्स होते हैं जैसे लिगनांस आई फ्लोवोन और सैपोनीन जो की शरीर में कैंसर के कारण मुक्तकड़ों को खत्म करने में मदद करते हैं इसके साथ साथ आये जितना जरूरी था दोस्तों कि आप सभी कटहल से होने वाले फायदों को जाने उतना है जरूरी है कि आप इससे होने वाले नुकसानों को भी जाने क्योंकि कोई कोई भी खाद्य पदार्थ हो उसके संबंध में पून जानकारी होनी चाहिए ताकि किन बिमारियों में इसका उपयोग करना है और किन बिमारियों में उपयोग नहीं करना है हमें पता हो जिसकी वजह से हम रोगों से बच पाएं अधिक मात्रा में कठहल का सेवन अपच और अन्य पेट की समस्याओं का कारण बन सकता है इसलिए यदि कटहल खाने से अपच हो जाए तो केले का सेवन करें जो लोग वात की समस्या से पिडित हैं उनको इसके सेवन से बचना चाहिए पका हुआ कटहल कफ वर्धक है इसलिए सर्दी जुकाम खासी त्यादी रोगों से प्रभावित व्यक्तियों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए गर्भवती और अस्तन पान कराने वाली महिलाओं को कटहल का सेवन नहीं करना चाहिए पका हुआ कटहल खाने के बाद पान खाने से पेट फूल जाता है इसलिए घलती से भी कटहल के बाद पान का सेवन ना करे पित प्रकृति वालों को पका कटहल दो पहर में खा कर कुछ देर आराम करना चाहिए इस प्रकार से अगर आप खयाल रख करके जो भी हमने साउधानिया बताई इसके बाद आप अगर कटहल का प्रयूक करते हैं तो ये आपके लिए बेहद लावकारी साबित होता है दोस्तों तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों